हेलो दोस्तों, आज बात करने वाले हैं Neeri syrup के बारे में। Neeri syrup एक आयुर्वेदिक दवा है जो कोई भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाता है। Neeri syrup पथरी के इलाज के लिए काम लिया जाता है और गुर्दे की बीमारी के इलाज के लिए उपयोग किया जाता है। aimil neeri syrup का और भी दूसरी समस्याओं के लिए भी उपयोग किया जाता है। चलिए जानते हैं दोस्तों, aimil neeri syrup का किन किन स्थितियों में लिया जाता है और उसे कैसे लेना चाहिए, इसको लेने से क्या क्या नुकसान हो सकता है और इसे कितने मात्रा में लिया जाना चाहिए, चलिए जानते हैं विस्तार से। aimil neeri syrup को बनाने वाले कंपनी का नाम है Aimil pharmaceutical Indian limited. Aimil neeri syrup 100 ml के बोतल में मिल जाता है। aimil neeri syrup 200 ml के बोतल में भी मिल जाता है कोई भी मेडिकल स्टोर पर। aimil neeri syrup का कीमत के बारे में बात करें तो 259 के आसपास मिल जाता है। aimil neeri syrup के सामग्री के बारे में बात करें तो गोखरू है, काम इच्छा को बढ़ाने के लिए उपयोग एजेंट है। और गोखरू का दूसरा फायदा ये है, शरीर के अतिरिक्त पानी को निकालने के लिए बार बार मूत्रों का कारण बनने वाले घटक है। और दूसरी सामग्री है दारू हल्दी। ये दवा चोट के कारण होने वाली सूजन को कम करती है। दारू हल्दी की दूसरे फायदा ये है, दवा जो लीवर को सामान्य कार्य की रक्षा करने में मददगार है। तीसरी सामग्री है सहदेवी। दवा का एक बैग जो पेशाब आने की प्रक्रिया को सुधार करती है। सहदेवी का दूसरा फायदा यह है, सूक्ष्म जीवों को ख़त्म करने और उन्हें बढ़ने से रोकने वाले तत्व है। चौथी सामग्री है पुनर्नवा। तत्व जो जीवित कोशिकाओं में मुक्त कणों को ऑक्सीकरण के प्रभाव को रोकता है। पांचवी सामग्री है वरुण। गर्भधारण रोकने के लिए उपयोग की जाने वाली दवा है। छठवीं सामग्री है काकमाची। एजेंट या तत्व जो सूजन को कम करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। मकई के दूसरे फायदा ये है, शरीर में मौजूद ऑक्सीजन के मुक्त कणों को निकालने के लिए उपयोग होने वाले पदार्थ है। सातवीं सामग्री है पाषाण भेदा। बैक्टीरियल को बढ़ने से रोकने वाली दवा है। चलिए जानते हैं दोस्तों, aimil neeri syrup का किन किन बीमारियों के इलाज में काम लिया जाता है।
पसलियों के बीच साइड में और पीठ में गंभीर तेज दर्द से राहत दिलाने में काम करता है aimil neeri syrup. दर्द जो पीठ के निचले हिस्से और जांघों तक फैलते हैं, उससे भी राहत दिलाने में मदद करता है aimil neeri syrup. दर्द जो रह रह कर होता है और कभी हल्का कभी गंभीर होता है, उससे भी राहत दिलाने में मदद करता है neeri syrup. पेशाब करने में दर्द या जलन से राहत दिलाने का काम करता है aimil neeri syrup. गुलाबी, लाल या भूरे रंग का यूरिन आना, उससे भी राहत दिलाने के काम करता है aimil neeri syrup. पेशाब में बदबू आना, उससे भी राहत दिलाने में मदद करता है aimil neeri syrup. लगातार यूरिन करने का आवश्यकता, सामान्य से अधिक यूरिन करना, बार में यूरिन कम आना, उससे भी राहत दिलाने में काम करता है aimil neeri syrup. मूत्राशय के संक्रमण से भी राहत दिलाने का काम करता है aimil neeri syrup. पेशाब के दौरान दर्द या जलन से राहत दिलाने के भी काम करता है aimil neeri syrup. बदबूदार और खूनी पेशाब से राहत दिलाने में मदद करता है aimil neeri syrup. और भी दूसरे समस्याओं में भी इस्तेमाल किया जाता है aimil neeri syrup का। चलिए जानते हैं दोस्तों aimil neeri syrup के नुकसान के बारे में। aimil neeri syrup के नुकसान के बारे में बात करें तो ये एक आयुर्वेदिक दवा है, इसमें नुकसान होने का संभावना कम रहता है। फिर भी aimil neeri syrup को लेने से पहले कृपया डॉक्टर की सलाह लेना ज़रूरी है, क्योंकि हर मरीजों के मामले अलग अलग होते हैं, इसलिए डॉक्टर की सलाह लेना ज़रूरी है। aimil neeri syrup के डोज के बारे में बात करें तो हर मरीजों के मामले अलग अलग होते हैं, इसलिए डोज भी अलग अलग हो सकता है। फिर भी साधारण aimil syrup के डोज के बारे में बात करें तो एडल्ट में इसे दो टीस्पून करके दिन में दो बार लिया जा सकता है किसी भी वक्त। बच्चों में दिए जाने वाले साधारण डोज एक टीस्पून करके दिन में दो बार दिया जा सकता है किसी भी टाइम। aimil neeri syrup को गुनगुने पानी के साथ लेना चाहिए। aimil neeri syrup को लेते समय बोतल को अच्छी तरह से हिलाकर फिर दवा को लेना चाहिए। हमारे दिए हुए जानकारी अगर आप लोगों को अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट ज़रूर कीजिएगा।